प्राचीन समय में एक ब्राह्मणी थी जिसका नाम शिवा था। वह बहुत गरीब थी लेकिन भगवान शिव की भक्त थी। वह हर महीने की चतुर्दशी को शिव व्रत रखती थी। एक दिन उसके पति की मृत्यु हो गई। शिवा की स्थिति और भी खराब हो गई, लेकिन उसने शिव व्रत करना नहीं छोड़ा। भगवान शिव उसकी भक्ति से प्रसन्न हुए और एक दिन उन्होंने उसे दर्शन दिया। शिवा ने भगवान शिव से कहा, मैं बहुत गरीब हूँ और मेरे पति की मृत्यु हो गई है। मुझे अपने पति को वापस दिलाएं। भगवान शिव ने कहा, तुम्हारी भक्ति से मैं प्रसन्न हूँ। तुम्हारे पति को वापस दिलाने के लिए तुम्हें एक काम करना होगा। शिवा ने कहा, मैं कुछ भी करूंगी, बस मेरे पति को वापस दिलाएं। भगवान शिव ने कहा, तुम्हें एक पेड़ के नीचे बैठकर शिव व्रत करना होगा और मेरे मंत्रों का जाप करना होगा। शिवा ने ऐसा ही किया। उसने पेड़ के नीचे बैठकर शिव व्रत किया और भगवान शिव के मंत्रों का जाप किया। भगवान शिव उसकी भक्ति से प्रसन्न हुए और उसके पति को वापस जीवित कर दिया। शिवा की स्थिति सुधर गई और वह खुशी से जीवन जीने लगी। उसने हमेशा शिव व्रत किया और भगवान शिव की भक्ति की। इस।